आम का सीजन है और आम की आइस्क्रीम तो हर कोई बनाना और खाना चाहेगा आज मैं आपको इस वीडियो के माददे में से दिखाऊंगा किस तरह से आप एक आम की हेल्थी टेष्टी घर पर इसक्रीम बना सकते हैं कि अपके घर में उपलब सामगधी के हिसाप से एप सभाघि आहीं में आपको दिखाता हूँ आम की आइस-क्रीम कि इस सीजन में भला आइस-क्रीम किसे अच्छी नहीं लगती हम आज बताने जा रहा है आम की ऐस- स्क्रिम मैं आसके लिए मैंने आम लिए हैं लगबद 500 ग्राम आम है आम की सबसे च्रोटे भड़े आप ले सकते हैं इसको हम छील लेंगे और इसका पर अलग सब हाई हम निकाल कर लें, यहां पर हम ढाल देंगे ही थोड़ा पानी थंडा पानी आप डाले अर इस थरीके से डाल कर के एक आप ईयांडर कसा पीस लेंगे मिक्स कर लेंगे तक तरहे से योजम एक चैनल अपक शूद्ट इज आख ले आ rotations यहां पर हम ले ले लेंगे वैपिंग क्रीम आइस क्रीम बनाने के लिए मैं को वैपिंग क्रीम के आउशकता पड़ेगी जिसको हमारी क्वांटिएटी के आम के साब से ले लेंगे और इसको फेटेंगे यहां पर मैं जितनी को क्रीम चाहिए उत्तीा आप टीकर ले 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 और इस तरीके से डाल करके आप इसको फैट ले यहां पर मुर्के इतनी क्रीम सफिशेंट रहेगी लगबग 3 हाम है तो उसके लिए मैंने 100 ग्राम वैपिंग क्रीम लिए अब हम इसको ग्राइड से फैट लेंगे और इसको जुस्त दूगने से तीगना साइज कर लेंगे यदि अपर इपास में वीटर हो तो भीटर से भी आप इसको मिक्स कर सकते हैं आप इसको बीटर की साहता से या मिक्सर की साहता रिट लगए इस तरीके से जब आप फैटेंगे तो यह फंट गर के डबल हो जाएगी रेपिंग क्रीम में लिए चीनी यहां सब्सक्रेजट कीangenने हैं किए यहां में रेका अडिवर कर दोंगर यह कितने रिए के रमकु लेखाण लिए में संब लिए वहें जितने रमकापडना की अर्भर के लिए हुगना फ YEा जोना कर डाहितनी है इसलिए मैंने चीनी ज्यादा नहीं डाली है, आदी कटोरी में चीनी डाल रहा हूं, इसके अतरिक्त हम यह जो आम का पल था, वो सारा का सारा मैं इसमें डाल दूँगा, इस तरीके से आप डाल करके, और इनों को मिक्स कर दें, चीनी मिक्स हो जाए, आम का पल मिक्स हो जाए यह आप मिक्स कर देंगे यहाँ पर हम डाल देंगे इलाइची मैंने सास से 8 ली है जिनोंके बारिक बारिक इस तरीके से इसके पाउडर बना लिया है साथ ही में डाल दूँगा कुछ हुड़क एसेंस की बूंदे इससे जाद अच्छा टेस्ट आएगा सास से 8 ड्रॉप मैंने से डाली है डाल है आप इसको मिक्स कर दें किसी मीटर की साइट भू तो बाफसर से इस तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें चीनी और और आपका इलायची पाउडर वागर कि इस तरह की से कंसीडेंसी होगी इतनी गाड़ी आइस्क्री में हमारे को चीएगी आमकी तब जमाते हैं तो इतना गाड़ापन आ जाएगा उसको बाद में आप किसी एर्टाइट डब्रे में भरकर कि इसको जमा सकते हैं किसी टिफिन बॉक्स में डाल देंगे टिफिन बॉक्स को डाल करके आप इस तरीके से कर लें ताकि इसमें किसी तरह के बुल बुले ना रहे इस तरीके से आप इसको डाल देंगे टिफिन बॉक्स में डाल करके और इसको जमाएंगे आप लगा दे इसके उपर एक फॉयल प करतें उसको बाहत में आप इसको वहां रखे जहां अप बरब जमाते हों साथ से आहब गंटे के लिए आपको इसको रखना हैं Fr Leezer में साथ से आठ गंडे बाद हम इसकी कंसिटेंसी देखेंगे हम इसका टिफिन का डखन देखेंगे और इसको आप जो उपर फॉइल पेपर है उसको भी आप हटा लगे इस तरीके से देखें वाँ क्या देखें किती शांदार मजड़ार आम की आइसक्रीम बनकर के तयार हो गई आप नख़री तरीके से जम गई है और ये पोल घु तरीके से जम गई है और यह आप फ्रीजर में रखेंगे तो आसानी से जम जाएगी, इस तरीके से आप इसको आइस क्रीम को निकाल के और अन्य किसी बाउल में डाल लें, यह बड़ी आसानी से निकल जाएगी और खाने में भी बहुत ही लाजवाप रहेगी, यह बनकर के तयार हो गई आम की करें अपने कमेंट के साथ मुझे बताएं किस तदीके से आपको यह रेसिपी लगी, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में, थैंक्स